कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी का त्यौहार धन्वंतरि जयंती के रूप में मनाया जाता है। मान्यता है कि इसी दिन भगवान धन्वंतरि समुद्र मंथन से प्रकट हुए थे। व्यक्ति के जीवन में धन ऐश्वर्य के साथ ही स्वास्थ्य होना भी काफी आवश्यक है। इसी कामना से इस पर्व पर आयुर्वेद और चिकित्सा से जुड़ी वस्तुओं का पूजन किया जाता है।
भारतीय प्राचीन आध्यात्मिक इतिहास की माने तो भगवान धन्वंतरि को हिंदू धर्म में देव वैद्य का पद हासिल है। कहते हैं कि कार्तिक कृष्ण त्रयोदशी को भगवान धन्वंतरि का प्राकट्य हुआ। प्राकट्य के समय चतुर्भुजी धन्वंतरि के चार हाथों में अमृत कलश, औषधि, शंख और चक्र विद्यमान थे। प्रकट होते ही उन्होंने आयुर्वेद का परिचय कराया। सर्वप्रथम ब्रह्मा ने एक सहस्त्र अध्याय तथा एक लाख श्लोक वाले आयुर्वेद की रचना की, जिसे अश्विनी कुमारों ने सीखा और इंद्र को पारंगत किया। इंद्र ने धन्वंतरि को यह कौशल सिखाया। मान्यता है कि धन्वंतरि के प्रकटीकरण से पहले आयुर्वेद गुप्त और लुप्त था। उनसे इस विद्या को विश्वामित्र के पुत्र सुश्रुत ने अंगीकार किया। सुश्रुत विश्व के पहले सर्जन यानी शल्य चिकित्सक थे। धन्वंतरि के वंशज दिवोदास ने जब काशी में विश्व का प्रथम शल्य चिकित्सा का विद्यालय स्थापित किया तो सुश्रुत को इसका प्रधानाचार्य नियुक्त किया। दिवोदास से लेकर उनके वंशज राम शास्त्री और समीर शास्त्री तक आयुर्वेद का प्रखर समृद्ध चिकित्सा इतिहास भारत की गौरवगाथा का प्रतीक चिन्ह। आज भी काशी में धन्वंतरि निवास धन्वंतरि की विरासत को सहेजता प्रतीत होता है, जहां बिना शोर शराबे के असाध्य बीमारियों के इलाज पर अद्भुत शोध कार्य होते रहते हैं। वास्तव में धन्वंतरि जयंती शारीरिक तथा सामाजिक स्वास्थ्य समृद्धि का पर्व है। जीवन में एक ऐसा काल चक्र चला कि हम शारीरिक स्वास्थ्य को भूल गए तथा सामाजिक स्वास्थ्य की प्रधानता के साथ dhanteras को केवल संपदा विनिमय का पर्व मानने लगे। लेकिन धन दौलत के साथ ही आरोग्य का होना भी काफी आवश्यक है, क्योंकि कहते हैं ना, जान है तो जहान है।